छः दादी की दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि अभी हमारे चैनल पर द शादी सागा सीरीज़ चल रहा है, जिसमें हम लोग लड़के और लड़की दोनों की शादियों से रिलेटेड जितनी भी जानकारी हो रही है वो आपको देने का कोशिश करें, ताकि शादी की हड़बड़ में आप कुछ भूल न जाएं और मतलब हड़बड़ाहट में कुछ उल्टा पुल्टा नहीं काम हो जाए। इसलिए अगर आप मेरा वीडियो ध्यान से देखेंगे दोस्तों, मेरा हर वीडियो में मतलब एकदम जो छोटी वाली जानकारी होती है वो भी देने का कोशिश करती हूँ। इसलिए अगर आप मेरा वीडियो ध्यान से देखेंगे तो आप बिना किसी की हेल्प के भी आप अपना शादी बहुत अच्छे से ऑर्गेनाइज़ कर सकते हैं दोस्तों। आज मैं आपको जो जानकारी देने जा रही हूँ दोस्तों वो है तेल बान, यानी हम लोग लड़के या लड़की दोनों की शादी में तेल बान किस समय करना होता है और दूसरी बात उसमें क्या-क्या हम लोग को तैयारी करनी पड़ती है, क्या-क्या सामान हम लोग को चाहिए होता है और किस किस की ज़रूरत होती है, जो इम्पोर्टेंट पर्सन होते हैं उनकी ज़रूरत होती है, वो मैं आपको सारा डिटेल में अभी मैं आपको बताऊंगी दोस्तों। तेल बान की तैयारी के लिए दोस्तों हम लोग को सबसे पहले तो ये दूल्हा के लिए एक चौकी बिछानी पड़ती है दोस्तों, उसके बगल में एक विनायक की चौकी बिछानी पड़ती है दोस्तों, और एक ये हम लोग को सामने थाली रखने के लिए पाटा रखना पड़ता है। इसलिए हम लोग को ये तीन, दो चौकी और एक पाटा ज़रूरत होता है दोस्तों। और जिस पर दूल्हा बैठेगा दोस्तों उसके नीचे इस तरह हम लोग को आटा से चौक पूरना पड़ता है दोस्तों। ऐसे चौकोर सा बनाकर आटा को बनाया जाता है जिसको हम लोग चौक पूरना बोलते हैं दोस्तों। और उसके नीचे ये परोत रखी जाती है जिसमें मूंग, चावल, गुड़ और ये रुपये रखे जाते हैं। तो इस तरह से जिप लॉक में अलग-अलग करके रखा जाता है दोस्तों, ताकि ये मिक्स नहीं होता है। ये इसके नीचे ऐसे परोत रख दी जाती है दोस्तों। और हम लोग को जो तैयारी करनी पड़ती है दोस्तों तेल बान के लिए वो है आटा, मेहंदी, दही और तेल। तो आटा, मेहंदी, दही तो ठीक है दोस्तों, मगर तेल में ये बात है दोस्तों कि कई लोग क्या करते हैं सरसों का तेल यूज करते हैं। सरसों का तेल नहीं यूज करना चाहिए, उसकी जगह आप बेबी ऑयल या नारियल का तेल यूज करिए, क्योंकि सरसों तेल से क्या होता है कई बार बच्चों को रैशेस हो जाते हैं, उनकी आँख जलने लग जाती है, जिसकी वजह से मतलब जिस समय वो दूल्हा दुल्हन बनने जाते हैं उनकी आईज़ एकदम रेड हो जाती है, उसकी जो झांस होती है सरसों के तेल की उससे, तो वो आप कर सकते हैं। फिर ये जो दूब होती है दोस्तों, ये हम लोग को दूब तैयार करनी पड़ती है। तो आप देख सकते हैं मैंने इस तरह से ये स्टिक में दूब बांध रखी है दोस्तों। ये जो हमारा नीम का दातुन आता है उसकी डंडी के ऊपर मैंने लाल कपड़ा और गोटा लपेट के और ये बूटी और ये लटकन इस तरह से लटकाई है दोस्तों। आप भी इस तरह से ये लटका सकते हैं। इसको करने का फ़ायदा ये है दोस्तों कि जब हम लोग तेल बान की रस्म करते हैं तो हमारी बहन बेटियां और हमारी बहू बेटियां सब लोग इतने भारी भारी कपड़े पहने हुए रहती है कि उनके कपड़े नहीं ख़राब हो जाए, मतलब ज़्यादा झुकती है, अपने पल्ले को संभालती है। और वीडियो कैसेट बनाने के चक्कर में कई बार क्या होता है कि साड़ी का पल्लू या ओढ़ना का पल्लू तेल के अंदर या दही के अंदर डूब जाता है, जिसकी वजह से हमारे कपड़े ख़राब हो जाते हैं। और एक दूसरा रीज़न ये भी दोस्तों, आजकल जैसे हमारे दादाजी, ताऊ जी या हमारी दादी माँ, ताई माँ, ये लोग जो झुक नहीं पाती है कमर के दर्द की प्रॉब्लम की वजह से, उन लोग के लिए भी ये बहुत इजी हो जाता है दोस्तों। डंडा से पकड़ के जब आप तेल बान चढ़ाएंगे तो आप देखिए, आप खुद ही मतलब जब यूज़ करेंगे तब आपको समझ में आएगा कि ये कितना इजी प्रोसेस है। आप इसको पहले आटा में डुबोइए, फिर मेहंदी में, फिर दही में, फिर तेल में डुबोकर, और इसको प्रोसेस ऐसा होता है दोस्तों, पहले जो दूल्हा बैठा हुआ रहेगा उसके पैर में दोनों, मतलब दो हाथ रहेंगे ना, तो पैर में, फिर गोडे के ऊपर उसका हाथ रखा हुआ रहेगा, उस हाथ के ऊपर सीधा हाथ करके रखते हैं दोस्तों, हथेली की तरफ से उस दूल्हे को या दुल्हन को बोलेंगे हथेली की तरफ से अपना हाथ सीधा रखो गोडे के ऊपर, फिर कंधे के ऊपर, फिर उसकी सर के ऊपर, और इस तरह से ये प्रोसेस चार बार करते हैं दोस्तों। और उस समय पर सबसे पहले हमारे जो पंडित जी होते हैं वो तेल बान चढ़ाते हैं, फिर उनके दादाजी, ताऊ जी, पापा जी, चाचा जी, फूफा, मौसा, भैया, ये लोग सब तेल बान चढ़ाते हैं। उसके बाद लेडीज़ लोग तेल बान चढ़ाती है। और जब ये तेल बान चढ़ाए जाते हैं दोस्तों, उस समय पर गीत गाया जाता है, आले तुलावा घीवे इंछा देयो मर बापूजी घीवे आंजेला, ये घीवे आंचल मारा बापूजी देसी, मायड़ मारी बूढ़े सुहागण होसी, बापूजी मारा गज अजड़ावल होसी। इस तरह से ये प्रोसेस चार बार किया जाता है दोस्तों। और चार बार कर कर के सब लोग साइड हट जाते हैं दोस्तों। और ये होता है दोस्तों, ये चंदुआ होता है, ये भी हम लोग को तैयार करना पड़ता है दोस्तों। आप चंदुआ की साड़ी भी बना सकते हैं, चढ़वा चंदुआ की चुन्नी भी बना सकते हैं, जो आपकी, क्योंकि ये बहन बेटियों के जाता है तो जो आपकी बहन बेटी पसंद करती है, कई लोग चुनड़ी पसंद करती है, कई लोग साड़ी पसंद करती है, तो आप ये चंदुआ के बीचों बीच ऐसे मूंग और चावल भर के इस तरह से मूली से लपेट दीजिए। और जब समय तेल बान चढ़ता है, चार लड़कियां या चार लेडीज़ उसकी सर के ऊपर इस चंदुआ को लेकर ऐसे छत की तरह तान के खड़ी हो जाती है दोस्तों। पूरा उसकी सर के ऊपर ये छाया रहता है जितनी देर हम लोग का ये तेल बान चढ़ता है। चार बार चढ़ाने के बाद फिर तीन बार उतारने का प्रोसेस होता है दोस्तों, जो कि हम लोग पहले सर पे, फिर कंधे पर, फिर हाथ पे और फिर पैर पे, यानी ये जो टोटल प्रोसेस होता है ये चार बार चढ़ाने का और तीन बार उतारने का, सात बार ये करना होता है। और जो लोग तेल बान चढ़ाएंगे दोस्तों, वही लोग तेल बान उतारते भी हैं। ये मैं आपको और दो डंडे दिखा रही हूँ दोस्तों, ये आप देख सकते हैं। अगर आपको इस तरह छोटे पसंद है तो आप छोटे भी बना सकती हैं, नो प्रॉब्लम, जैसा आपको पसंद है वैसा आप बना सकती हैं। बट बड़ा बनाने से ये इजी होता है कि जिन लोगों को कमर का दर्द का प्रॉब्लम है उनका वो प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा सॉल्व हो जाता है और सब लोग को बहुत अच्छा लगता है ये।
और जिस समय पर जब भी कोई तेल बान चढ़ाने जाएगा उनको सबको दोस्तों ये मोली बांधी जाती है हाथ में और सबको टिक्का और चावल ज़रूर लगाया जाता है। ये मतलब कंपलसरी होता है, सबको मोली बांधी जाती है। तो या तो आप तेल बान चढ़ाने से दस मिनट पहले ही जिस समय सब लोग इकट्ठे हो गए सबको टिक्का चावल और मोली कर दीजिए, ताकि बीच बीच में तेल बान का जो रस्म है वो रुके ना, वो कंटिन्यूअसली चलता रहे। मतलब आप पहले से ही जो आपकी बहन बेटियां हैं वो सबको मोली और टिक्का चावल कर सकती है। और एक हम लोग को ये खुदरे फूल होते हैं दोस्तों, जो थोड़े से बगल में रखने चाहिए। जो भी तेल बान चढ़ाने आता है वो थोड़ा सा फूल लेकर दूल्हे के या दुल्हन के सर पर आशीर्वाद के रूप में डालता है, वो भी बहुत अच्छा लगता है दोस्तों, देखने में भी अच्छा लगता है। और दूल्हे को भी थोड़ा पैम्परिंग फील होता है कि सब लोग मुझे फूलों की मेरे ऊपर वर्षा कर रहे हैं। और हम लोग को रीफिल के लिए भी दोस्तों आटा, दही, मेहंदी और तेल, जो भी तेल आप यूज करिए, बेबी ऑयल या नारियल तेल, जो भी आप यूज करिए वो आपको बगल में रखना पड़ता है, क्योंकि जो हम लोग का फैमिली होता है वो इतने से तेल आटे मेहंदी से पूरा नहीं हो पाता है, तो हम लोग को रीफिलिंग के लिए रखना ही पड़ता है बगल में। एक ये होता है दोस्तों, जब तेल बान का हम लोग का रस्म हो जाता है उसके बाद हमारे घर में जो इतनी भी कंवारी लड़कियां होती है वो दूल्हे को पिट्ठी लगाती है, तो वो पिट्ठी भी आपको पहले से घोल के तैयार करके रखनी पड़ती है दोस्तों, क्योंकि तेल बाल लगाने के टाइम पे दूल्हे को थोड़ी ठंड लगने लग जाती है, तो आपको मतलब पहले से ही पिट्ठी तैयार करके रखनी पड़ती है। तो सात लड़कियां उसको पिट्ठी लगाएगी। अगर आपके घर में सात नहीं है तो दो तीन जो भी है वो सात बार उसकी रस्म करती है, उसके पीठ पर, मुंह पर, सब जगह पिट्ठी लगाने का। तो उन लोगों को हम लोग गुड़, चॉकलेट या आम पापड़ जो भी आपको देना है वो दिया जाता है सात लड़कियों को। वो पहले से आ, हम लोग को सात बना के रखा जाता है। अगर सात लड़कियां नहीं है तो कोई बात नहीं दोस्तों, आप सुहागनों को भी, सात सुहागनों को भी दे सकते हैं ये तेल। उसके बाद में जब होता है दोस्तों तेल बान चढ़ गया और आपके दूल्हे के या दुल्हन के पीठी लग गई है, उसके बाद मम्मी और जो उसके पापा होते हैं दोस्तों वो ये झोल घलाई का रस्म करते हैं, जिसमें दही, पानी, मूंग चावल और दूध डाली जाती है दोस्तों। मैंने थोड़ा दही कम डाला है, आप इसमें थोड़ा सा और ज़्यादा करके दही डाल लीजिएगा जब आपका ओरिजिनल शादी का आ, वो होगा तब। तो वो जो दूल्हे का जो फादर होता है दोस्तों वो इस तरह से मतलब वो बहन बेटी इसको पकड़ के रखती है, जो भी आपके घर की बहन बेटी होगी वो ऐसे पकड़ के रखेगी। दूल्हे का जो फादर होगा वो दो हाथ से उसके सर पर, दूल्हा या दुल्हन के सर पर ऐसे ऐसे झोल डालेगा और दुल्हन की माँ जो रहेगी वो उसके सर को ऐसे दोनों हाथों से मसल के नहलाती है। तो उस समय पर हम लोग ये वाला गीत गाते हैं, मारा बापूजी झोले घलाइया, मारी मायड़े मसले नुआइया।
ये प्रोसेस होने के बाद दोस्तों ये सारा झोल उस पर डाल, थोड़ा सा मतलब जितना भी उस पर डाल दिया जाता है झोल, उसके बाद जो दूल्हा होता है या दुल्हन होती है वो नहाने के लिए चले जाते हैं बाथरूम में। और जब वो नहाने के लिए बाथरूम में चले जाएंगे दोस्तों, उसके बाद क्या होगा कि हम लोग ये सारा सामान तो यहाँ से उठा लेंगे, इंक्लूडिंग ये पाटा भी यहाँ से हट जाएगा दोस्तों। मगर ये जो चार हम लोग की सराई रहेगी वो मैं आपको बताती हूँ कि ये जो चार सराई रहेगी इनको ऐसे गंदी कोई मतलब इनको साफ़ करके धोना नहीं है। आटे के ऊपर समझ लीजिए तेल वाला ऐसे उल्टा मार देंगे और मेहंदी के ऊपर सपोज़ करिए कि ये वो दही वाला ऐसे उल्टा करके ऐसे सामने में रख देते हैं दूल्हे के जो पाटा जिस दूल्हे पे चौकी रहती है उस पर। अब जब दूल्हा नहा के आएगा दोस्तों तो ये जो चंदवा होता है वो अपने सर पर लेकर और इस चौकी के ऊपर खड़ा हो जाएगा यहाँ पर। और वो जो दूल्हे का मामा रहेगा दोस्तों वो जूता पहन के, याद रखिए बिना जूता के इस पर न खड़े हुए, अदरवाइज़ ये जब टूटेगी तो आपके पैर में गड़ भी सकती है, आपको चोट भी लग सकती है और आप इंजरी हो सकते हैं। ऐसी घटना भी घट चुकी है, इसलिए मैं आपको थोड़ा सा ज़्यादा क्लियर करके बता रही हूँ क्योंकि मैंने अपनी आंखों से देखा हुआ है ये घटना। तो इसके ऊपर जूता से इस तरह से आप चढ़ेंगे कि ये पूरा टूट जाएगा। फिर उसके बाद में दोस्तों आप जो है दूल्हे को गोदी लेके उतारने का रस्म होता है, बट आप गोदी भी बहुत ध्यान से उतारें दोस्तों, क्योंकि यहाँ पर ऑलरेडी हम लोग थोड़ा मस्ती में चढ़ जाते हैं उस समय पर। तेल बान का जब रस्म होता है तो जो दूल्हे का जैसे यहाँ पर पैर रखा हुआ है ना, यहाँ पर इतना ज़्यादा तेल और दही हो जाता है कि जब ये मामा जब इसको फोड़ता है यहाँ पर और जब गोदी लेकर उतारता है ना तो उसके स्लिप होने के बहुत ज़्यादा चांसेस रहते हैं दोस्तों। तो गोदी लेने का ऐसा कोई रस्म है, मगर बहुत ध्यान से आप उतारें, अदरवाइज़ आप उसके कमर पे हाथ रख के और बच्चे को धीरे से नीचे पैर ठंड कर उतार दे। गोदी लेने का ऐसा पूरा प्रोसेस करने का ज़रूरत नहीं है क्योंकि आपका यहाँ पर तेल और वो सब बहुत रहता है। फिर उसके बाद नीचे उतारने के बाद दोस्तों वो जो मामा रहता है वो दूल्हे को टीका निकाल के और रोली चावल से टीका निकाल के उसके हाथ में एक लिफाफा देता है दोस्तों, और एक इसी तरह की पोटली में मेवा भर के जो अपने लोग गोद में मेवा देते हैं ना, जैसे चार पांच तरह का मेवा और रुपया उसके अंदर मतलब लिफाफा उसी के अंदर डाल के या अलग से लिफाफा जो भी उस दूल्हे के हाथ में दिया जाता है। फिर उसके बाद मामा का जब रस्म हो जाता है तब उसके बाद में दूल्हा जहाँ पर हम लोग का थापा है, यानी जहाँ पर हमने ने राती चुका दिया था, वहाँ पर जाकर बैठ जाता है और वहाँ कंवारा मांडा की रस्म होती है दोस्तों। इस तरह से मैं आशा करती हूँ कि मेरे तेल बान का समझाने का तरीका आपको बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। और एक बार मैं वीडियो घुमा रही हूँ दोस्तों, आप वापस से देख लीजिए कि तेल बान में हम लोग को क्या-क्या चीज़ ज़रूरत पड़ती है, जो तैयारी हम लोग को पहले से करके बैठना पड़ता है।
आपको मेरा वीडियो कैसा लगा दोस्तों मुझे कमेंट बॉक्स पर ज़रूर बताइएगा। अगर आपको लगता है कि मैं अच्छे वीडियोस बनाती हूँ और आपको मेरे वीडियोस पसंद आते हैं तो प्लीज़ इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें दोस्तों। जय दादी की।